सेरा वे तजली हो मेरे तर से हुए नेन ए सईदे को नेन एक बार उठा दीजिए ये पर गए मा बेन ए सेदे को नेन ए सेदे को नेन आनतु दाइमतु अला आदाएहिम अजमाईन पहतर मनाजरीन इमाम हुस्ञें लिएसलाम के तारीख के बारे में कुछ नकते गुदरश्चता प्रोग्राम में आपके खिद्धते पेश किये थे आज के इस प्रोग्राम का मोदू कुफा शेहर में रहने वाले लोगों के अकाईद और इतिकादाद के बारे में हैं शाहर कुफा जैसे के कुदरश्चता प्रोग्राम में कुफा शेहर की तारीख के सिलस्ने में आप खिद्धते कुछ बाते अर्सकी थी ये शेहर जो जिनाब अमर के जमाने में इसका संगे बुनियात रखा गया और खुद जनाब अमर के इस दोर में ये शेहर आबाद हुआ और हता कि इसके आबादी एक लाग से भी उपर हुई जैसा कि 22 हिजरी में खुद तबरी जनाब अमर से ये कौन नकल करता है ये शेहर जनाब अमर ने आबाद किया था लहाज़ा यहां पर बसने वाले अक्सरियत ऐसे लोगों पर मुझतमिल थी कि जो जनाब अमर और जनाब अबुबकर के वफादारों में से थे अगर्चे जनाब अस्मान की तारीख में ये शेहर कौफा कई वार मुझकलात का शुकार हुआ और यहां के लोग बनी अमया की हुक्मरानों से बेजार और उनसे नाला हुआ करते थे जनाब अमामِ अली और अलीए से कि दौर में इस कूफ शहर में जहां आपने चप्ति जन साल हकूमत की वहीं पर आपकी तर्बियत की ज़़ा से आपकी तबलीग की वज़ासे इस शेहर में शियान हैदर करार के तादार में भी काबिल तवज्जुह मिगदार में इजाफा देखने में नज़र आता है अगर्चे जब इमाम हसान अलेह सलम माविया जिसे शख्स से सुल्ह करने पर मजबूर हो जाते हैं तो उसके बाद माविया जियाद और अबीह जिसे ख़़ीस इनसान को इस कुफ़ा शेहर का हाकिम बनाता है और उसने इस शेहर कुफ़ा में मौजूद शियान हैदर करार को एक-एक करके और चुन-चुन के उनने कतल आम किया इससले में तारीक में मुखिलीफ, वागिया वागियात मुझूद है अगर आप ंन वागियात का मुझाहिदा करें तो यून में आपको बहुत ही आजीम हस्तियां मिलेंगी को जो इस माविया के जमाने में शियाँन हैदय करार में उनका शिमार होता था اور معاویہ نے उन्हें علی علیہ السلام के साथ इजहार बेजारी की इजहार बेजारी ना करने के जर्म में علی علی pu के साथ इज़ार अदावत ना करने के जुरम में उन्हें शहीद किया अब जबके इमाम हुसें आले स्लाम में मौजूद हैं और मावया भी मौजूद नहीं तो ऐसे में कुफ़ा के लोगों ने इमाम हुसें को खुत लिखें और आप से ये तखाजा किया कि आप आप शहर कुफ़ा में तश्रीफ लाइए हम यहां पर आपके साथ हैं और यहां पर हम हकूमत को हकूमत के कारणदों को यहां से निकालेंगे ताकि आप आएए और इमाम अली लिए सलाम के तर्ज के हकूमत को यहां पर बरकरार करें यह खुतूद जो के तारीख में मौर्रिखिन ने से लिखे हैं और मुख्तिलिफ अंदाज में तासुरात मौजूद है इसके बारे में मुख्तिलिफ शुकूग और शुभात का इजहार किया जाता है सबसे पहले यह बात है कि जिन लोगों ने इमाम हुसेंद अलिह सलम को खत लिखे वो किस किसम के लोग थे क्या वो सब शुख्यान हैदर करार में उनका शुमार होता था या नहीं बलके दुसरे तबगे फिकर से तालुक रखने वाले लोग भी इन खतुत लिखने वालों में उनका शुमार होता था इसमें कोई शक नहीं कि मुला हैदर करार के शियायान में जिसे कि हबीब इबन मजाहिर मुस्लिम इबन आउसुजा और दूसरे शखसियाद वो हज़रात हैं कि जिनों इमाम हुसेंद लिखे थे लेकिन खतुत लिखने वालों में अक्सरियत उन लोगों की थी कि जो इमाम हुसेंद लिखे लिखे को सच्चे दिल से अपना इमाम नहीं मानते थे इसके एक मिसाल आप हज़रात की खिद्बने में प्रेश करता हूँ अगर किसी शहर क्या आप एक मिसाल लेखिए उस शहर में यकिनां विस थे ख्याव ओल आप किसी भी शहर को अपने शहर को आप नजर में रखिए क्या हर शहर में मुखलिफ गिसम के लोग पाए जाते हैं कुछ ऐसे लोग हैं कि जो जमाने के हाकिम से अब या सदर है या वजिराजम है या वजिर आला है कोई भी श भी शक्स है उस शहipple में रहने वालों में कुछ ऐसे लोग हैं कि जो उस हकूमत के उस हाकिम के तरफदार होते है ओपैसे अगर इसने मोदोस को पåर्टी का होगत है तो शेहरे पीपल्स पार्टी की होती है वकोमत है होगती है यह हम कहते हैं लेगं इसके लावा एक गूर और भी है कि जो आवाम की अक्सरियत है ऐसे लोगों की एक्सरियत हैं कि जिन है इस बात की कोई परवा नहीं कि इस वक्त हाकिम कौन है और अपोजिशन में कौन है और बाद में हाकिम कौन बनेगा और अपोजिशन में कौन आएगा ये अक्सरियत वो लोग हैं कि जो अपने रोजमर्रा घजाई जोर्यात के फिकर में होते हैं ये अक्सरियत उन लोगों की हैं कि जिने सिर्फ अपने दुन्यावी कामों की तरफ अपने दुन्यावी अमूर की तरफ तवज़ होती है इन लोगों को इस बात की कोई परवा नहीं कि इस वक्त इस शहर में हाकिम कौन है किसे होना चाहिए और किसे नहीं होना चाहिए तो बारहाल हर शहर में ये तीन किसम के लोग हर जगा पर पाय जाते हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो हाकिम और हुकूमत के तरफदार होते हैं कुछ ऐसे लोग होते हैं कि जो हाकिम और हुकूमत के मखालिफ होते हैं लेकिन अक्सरियत ऐसे लोगों की होती है कि जो हुकूमत और हाकिमित से उनका कोई तालुक नहीं होता उन लोगों के नजदिक इस बाद से कोई फर्ग ने करता है कि हुकूमत किसकी है और कोन आता है और कोन जाता है उन लोगों का मकसद सिर्फ यह है कि शहर में हुकूमत आमन आमान काइम हो और शहर में उन लोगों के लिए रोजगार के मावाके हो और अनुन लोगों कोई खत्रा किसी भी श्वक्त से कहीं से भी महसूस नहों यह आवाम की अक्सरियत शहर कुफ़वी दूसरे शहरों की तरह एक शहर था इस शहर में रहने वाले लोग भी इसी तीन किसम के अफराद पर मुशन मिल थे इस शेहर में ऐसे लोग थे कि जो उस्मानी हुकूमत के जो यजीद और माविया के तरफदार थे इन लोगों की तेदात कम नहीं थी इसी तरह इसी शेहर में ऐसे लोग भी थे कि जो इमाह हुसेन आले सलाम के तरफदार थे जो ये चाहते थे कि इस कूफ़ शहर में इमाम हुसेन अलिए सलम आएं और इस शहर में अपनी इसलामी हकुमत को तश्कील दे और ये वो लोग थे कि जो शियान हिदर करार में इनका शुमार होता था और सचे दिल से उनकी ये खाहश थी کہ امام حسین علیہ السلام کوفہ میں آئیں اور یہاں پر اپنی حکومت کو برقرار کریں لیکن تیسری طرف اکثرت ایسے لوگوں کی ہے جن کو اس بات سے کوئی مطلب نہیں جنہیں اس بات سے کوئی غرض نہیں کہ اس وقت شہر میں نومان ابن بشیر حاکم ہے یا مسلم ابن عقید انہیں اس بات کا کوئی پرواہ نہیں کہ اس وقت مسلمانوں کا خلیفہ یزید ہے یا امام حسین ہے یہ لوگ صرف یہی چاہتے ہیں کہ جس شہر میں آباد ہیں اس شہر میں ان لوگوں کے لئے روزگار کے بواقع ہو ان لوگوں کو کوئی پریشانی اور تکریف نہ ہو کوفہ شہر میں لینے والوں کا تعلق انہیں لوگوں سے تھا اب آئیے دیکھئے کہ جن لوگوں نے امام حسین علیہ السلام کو خطوط لکھے ان لوگوں کی اقصدیت کس قسم کے لوگوں پر مشتمل تھی اس میں کوئی شک نہیں کہ شیعان حیدر قرار نے بھی امام حسین علیہ السلام کو خطوط لکھے لیکن اگر آپ تاریخ کا متعلق کریں تو انہی خطوط لکھنے والوں میں ایسے لوگ بھی تھے جو یزید کو امیر المومنی سمجھا کرتے تھے انہی خطوط لکھنے والوں میں ایسے لوگ بھی تھے جنہیں اس بات سے کوئی غرض نہیں تھی کہ اس وقت حاکم یزید ہے یا امام حسین تو اس تین قسم کے لوگوں کے خطوط امام حسین علیہ السلام کو ملتے ہیں اب آتے ہیں اس دوسرے نکتے کی طرف کہ کیا خط لکھنے والا شخص اگر خط لکھے تو کیا وہ امام حسین علیہ السلام کے قتل ہونے کے جرم میں شریک ہے یا نہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں ممکن ہے کہ ایک انسان کسی شخص کو دعوت دے اسے بلائے لیکن اس کے خون میں اس کو قتل کرنے میں اس کو شہید کرنے میں اس کا کوئی کردار نہ ہو تو یہ حقیقت ہے کہ یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں یعنی اگر آپ کسی کو خط لکھتے ہیں اور اسے بلاتے ہیں کہ آپ ہمارے شہر میں تشریف لائیں جب وہ شخص شہر کے نزدیک پہنچتا ہے اور شہر کے لوگ مل کر اسے اگر قتل کر دیتے ہیں تو کیا آپ کو اس شخص کے قتل ہونے میں شہری کے جرم قرار دیا جا سکتا ہے ہرگی سے ایسا نہیں امام حسین علیہ السلام کو ان تین قسم کے لوگوں نے خطوط لکھے لیکن جب امام حسین علیہ السلام سرزمین عراق میں داخل ہوتے ہیں تو وہیں سے جہاں ابن عبیداللہ ابن زیاد کی حکومت برقرار ہوتی ہے تو اس شخص نے امام حسین علیہ السلام کے شیعان کو ایک ایک کر کے انہیں جیلوں میں ڈالا ایک ایک کر کے انہیں گرفتار کیا اور یہ واقعہ مسلم ابن عقیل کے آنے کے بعد ہوتا ہے اب باتیں اس نکتے کی طرف کہ کیا امام حسین علیہ السلام جنہیں قوفہ والوں کے خطوط ملے تھے کیا امام حسین علیہ السلام کو قوفہ والوں کی بے وفائی کا علم تھا یا نہیں میں نے گزشتہ پروگرام میں شہر قوفہ کی تاریخ کے بارے میں آپ حضرت کی خدم نے یہ بات بیان کی تھی کہ ذہنیت کبھی بھی کسی بھی قوم اور کسی بھی انسان کے بارے میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ایک قوم کو ایک پوری نسل کو ایک پوری شہر کے رہنے والے لوگوں کے بارے میں ایک ہی فیصلہ کریں اور کہیں کہ ہاں اس شہر کے رہنے والے سارے چور ہیں اس شہر میں رہنے والے سارے بے وفا ہیں اس شہر میں رہنے والے سارے قاتل ہیں اس شہر میں رہنے والے سارے مسلمان ہیں مومن ہیں یا اس شہر میں رہنے والے سارے منافق اور کافر ہیں یہ انسانی جہالت کی دلیل ہے ہم کسی بھی وقت کسی بھی انسان کے یا کسی بھی شہر کے بارے میں اصل افیصلہ ہرگز نہیں کر سکتے جس طرح انسان کی پانچ انگلیاں برابر نہیں ہوتی इसी तरह किसी भी शहर में रहने वाले इनसान सब के सब एक जैसे नहीं होते तो फिर कूफ़ा वालों की बेवफाई के बारे में जो बातें तारीख में नकल हुई है इसके बारे में क्या कहा जाएगा देखिए मैंने कुजरश्टा प्रोड़राम में आपके खिद्धत ने ये बात बेयान की थी कि कूफ़े में रहने वाले लोग वो लोग थे जिन्हों ने पूरी तारीख में बनी अमया की हकूमत और बनी अबास की हकूमतों के खिलाफ किये मुख्तलिफ हकूमतों में इन्हों ने क्याम किया और हर क्याम में कूफ़े के लोगों ने शिर्कत की कही क्याम ऐसे थे कही क्याम ऐसे थे कि जिनकी आगाज जिसकी बुनियाद कूफ़े शहर से शुरू हुई इसी वज़ा से हाकिमीन के नज़नी कुफा शहर एक बदनाम शहर था यहां के रहने वाले लोग हमेशा बनी अमया और बनी अबास के जोर मुसितम के खिलाफ कियाम करते आ रहे थे इसी वज़ा से ये शहर हाकिमिन चाहे बनी हुमया के चाहे बनी अबास के उनके निसे एक बदनाम शहर था लहाजा अब जो भी मुर्रिख बनी अबास की हकूमत को खुश करना चाहता है तो वो यही काम करेगा कि बनी अबास की हकूमत के मुखालिफ शहर को बदनाम करे लहाज़ा कुफा शहर को बदनाम करने की कोशिश की गई यह जो मुहमद इबन हन्फिया और अब्दुल्लाः इबन अबास के मश्वरे नकल होते हैं कि जब इबन हुस्वरे अबास के लोग बेवफा लोग है अगर आप वहाँ जाएंगे तो यह लोग आपके साथ बेवफाई करेंगे जिस तरह आपके वालिदे मुहतरम और आपके बिरादर मुहतरम से बेवफाई की थी अब आप जरा इनसाफ कीजिए कि नाओज बिल्लह इमाँ मुस्वरे अलिह सलम क्या इतने ना समझ थे और मुहमद इबन हनफिया और अब्दल्ला इबन अबास जिसे लोग बहुत ही समझदार थे क्या इमाँ मुस्वरे अलिह सलम और मुस्लिम इबन अकील के समझ में ये बात नहीं आई मुस्लिम इबन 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 حدام करने की कोशिश की 是ुए बनीवास के ह inseemह कि मु zawस के हुकमरान को- फिलाफ़त मु अथिकें एक एहम गिर्दार किया मुढ अगर्चे इमाम अलिय उलिह लिए सलाम के फर्रजान में से थे लेकिन जो तारीख में بنی عباس کے لوگوں نے یہ بات اٹھائی ہے یہ شوشہ چھوڑا ہے کہ محمد ابن حنفیہ امام علیہ السلام کے بعد امامت کے حق دار تھے اور ان کے بعد یہ حکومت عبداللہ ابن عباس کے فارزندوں کو منتقل ہوتی ہے تو چونکہ محمد ابن حنفیہ بنی عباس کے حکومت میں ایک بہت ہی عزیز انسان تھے لہٰذا معرقین نے ان کے طرف یہ نسبت دی اور ان کے طرف سے یہ بات پھیلائی کہ انہوں نے امام حسین علیہ السلام کو مشورہ دیا اور چونکہ عبداللہ ابن عباس خود بنی عباس کے جدہ ہمجد میں شمار ہوتے تھے لہذا معرقین سے بائید نہیں کہ وہ اپنے خلفاء اپنے جو حاکمین وقت ہیں ان کی خوش خدمتی کے لئے کچھ فضائل عبداللہ ابن عباس کے لئے گھڑے کہ جس میں یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی جائے کہ دیکھئے عبداللہ ابن عباس کتنا سمجدار تھا امام حسین علیہ السلام کو اس نے مشورے دیئے حالانکہ امام حسین علیہ السلام اپنے زمانے میں تمام انسانوں سے زیادہ عقل منت ہے تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ محمد ابن عنفیہ اور عبداللہ ابن عباس جیسے لوگوں کی ذہن میں یہ بات آ جائے اور امام حسین علیہ السلام کے ذہن میں بات نہ آئے یہ وہ باتیں ہیں کہ جنہیں معرخین نے جنہیں مصنفین نے جنہیں معلفین نے کوفہ شہر والوں کے خلاف یہ بات گھڑی ہے کہ کوفہ کے لوگ بے وفا تھے امام حسین علیہ السلام اگر ان کی بے وفائی سے آگاہ ہوتے اگر امام حسین علیہ السلام کو معلوم ہوتا کہ یہ لوگ واقعاً بے وفا ہیں آپ ہرگز مکہ شہر سے اصلاً مدینہ شہر میں واپس پلڑ جاتے ہیں لیکن یہ بات ہرگز ایسی نہیں تھی امام حسین علیہ السلام کوفہ والوں کے خطوط کے اوپر آپ نے حساب باز کیا آپ نے کوفہ والوں کے خطوط کو دیکھتے ہوئے اپنا فیصلہ فرماتے ہیں اور مسلم ابن عقیل جسے شخص کو بھیجتے ہیں اور پھر تاریخ میں یہ جملے موجود ہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے مسلم ابن عقیل کو اس لیے بھیجا کہ آپ کو کوفہ والوں پر اعتماد نہیں تھا حالانکہ ہرگز ایسی بات نہیں امام حسین علیہ السلام نے مسلم ابن عقیل کو اپنے سے پہلے اس لیے بھیجا تاکہ مطمئن ہو جائیں کہ کوفہ والے واقعاً بیعت کرنے پر آمادہ ہیں یا نہیں اور یہ چونکہ عرب والوں کا دستور ہے کہ جب بھی بیعت کرتے ہیں تو جان لٹانے تک مر جاتے ہیں لیکن اپنی ہاتھ بیعت سے نہیں اٹھاتے ایک مرتبہ جب بیعت کر لیتے ہیں تو آخری لمحے تک بیعت کے ساتھ وفاداری کرتے ہیں یا مزمل یا مدسس یا مبشق یا رسول اللہ یا رسول اللہ تو جب محسین علیہ السلام نے مسلم ابن عقیل کو کوفہ شہر بھیجا اور مسلم ابن عقیل نے جب کوفہ والوں سے بیعت لی نومان ابن مشیر کو ہٹایا اور آپ خود کوفہ شہر کی مسجد میں امام جماعت کے طور پر نماز پڑھاتے ہیں وہیں پر آپ نے امام حسین علیہ السلام کو خط لکھا اور امام کو اشارہ دیتے ہیں کہ آپ تشریف لائیے کوفہ شہر کے لوگ آپ کے طرف دار ہیں اور آپ کے حمایتی ہیں اب پھر یہ کیسے ہوتا ہے کہ مسلم ابن عقیل جیسا ہشار اور سمجھدار شخص کوفہ والوں کے ہاتھ دوکھا کھا جاتا ہے دیکھیں تاریخ میں اس بات میں کوئی شک نہیں کہ مسلم ابن عقیل کے ساتھ کوفہ شہر میں رہنے والوں لوگوں نے بے وفائی کی لیکن اس بے وفائی کی بنیادی وجہ کوفہ والوں کی بے وفائی نہیں تھی بلکہ کوفہ شہر میں جو نظام جس سسٹم کو جناب عمر نے برقرار کیا تھا کہ جس میں کوفہ شہر کو سات قبیلوں کے نظام پر تقسیم کیا تھا اور ہر قبیلے کے لئے ایک عریف رکھا تھا جو اس قبیلے کا سردار ہوا کرتا تھا اور یہ سردار ہر مہینے حکومت وقت سے تنخواہ لیا کرتا تھا تو چونکہ یہ قبائلی سسٹم کے تحت کوفہ شہر چلتا تھا تو جب عبداللہ ابن زیاد جیسا ملعون شخص اس کوفہ شہر میں آتا ہے تو اس نے یہی کام کیا سب سے پہلے انہی عریفوں کو انہی قبائلی سرداروں کو دعوت دی اور انہیں ڈرائیا دھمکایا اور کہا کہ مسلم ابن عقیل کے ساتھ جس قبیلے کا کوئی بھی فرد اگر پایا گیا اس قبیلے کے افراد کو سارے قبیلے کے افراد کو سزا دوں گا میں اس شخص کو صرف سزا نہیں دوں گا بلکہ اس قبیلے میں موجود جتنے بھی افراد ہیں حتیٰ کہ اس قبیلے کے سردار کو بھی سزا دوں گا تو یہ دھمکیاں جو ابن زیاد نے کوفہ شہر میں آنے کے بعد دی اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ انہی قبائلی سرداروں نے ایک ایک کر کے اپنے جوانوں کو ہٹانا شروع کر دیا اسی سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ قومیت اور قبیلے نظام نے کس قدر ہمارے آئینمہ تاہرین پر مسئیبتیں ڈھائیں کس قدر انہیں تکلیف اور آزار و عذیتیں دیں یہ جو ہم کہتے ہیں کہ ہاں میں تو پنجابی ہوں وہ سندھی ہے یا میں تو پتھان ہوں وہ مہاجر ہے یہ اسلام میں اور خصوصاً مکتب تشریعوں میں اس کی کوئی حقیقت نہیں اس کی کوئی بنیاد نہیں ہم سب اگر مومن ہیں تو ایک خون و رے کی رنگ سے ہیں آپ نے وہ حدیث ضرور سنی ہے کہ جس میں ہمارے آئینمہ اتھار فرماتے ہیں کہ ہمارے شیعہ پتوں کی طرح ہیں ہمارے شیعہ اشیان حیدر کررار اس درخت کے پتوں کے مانند ہیں کہ جن کی ٹہنیاں جن کے شاخیں ہم ہیں تو جس طرح ایک درخت کے اوپر جتنے بھی پتے ہیں وہ سب کے سب اس ایک ہی درخت سے منسلک ہیں کوئی پتہ یہ نہیں کہتا کہ میں تم سے بہتر ہوں میں دوسرے پتوں سے بلند و بالا ہوں تو اس طرح جتنے بھی ہمی شیعہ اشیان حیدر کررار ہیں وہ اسی شجر تیبہ کے پتے ہیں یہ مت کہیے کہ میں فلان قبیلے سے ہوں یا میری فلان زبان ہے اور دوسرا شخص فلان زبان سے اس کا تعلق ہے فلان قوم قبیلے سے اس کا تعلق ہے ہم سب اگر واقعا شیعہ اشیان حیدر کررار میں ہیں اگر ہمارے شمار वाकएं शियान हैदर करार में होता है तो पिर हमारे अंदर ये ताइस्ब और ये इस किसम के बाते नहीं होनी चाहिए दूसरे कबिले के लोगों में दूसरे मज़ब के लोगों में ये बात अगर आये तो कोई एब नहीं इसलिए कि जनाब अमर ने इसी कबाईली निजाम को दूबारा जिन्दा किया खुद मदीने शेहर में लोगों को जो बेतलमाल से माल तक्सीम किया जाता था वो अरब और आजम की बुन्याद पर हुआ करता था लेकिन इमा मरीय अले इस अरब और आजम की बुन्याद को खतम कर दिया और फर्माते हैं कि जो भी मुसल्मान हैं चाहे वो सावेखिन फिल इसलाम में हो या चाहे इसी लम्हे मुसल्मान वा हो बेतलवाल में सब के सब शरीक हैं और सब के सब बराबर है तो अगर आप वाकएन अलिय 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 सलाम के पेरोकारों में से हैं और अगर आप जनाब अमर की इस बात की पेरवी करना नहीं चाहते हैं तो पिर यह आप पर जमेदारी बनती है कि आप कभी भी अपनी कोमियत को, अपने जबान को, अपने रंग और अपने चेहरे को कभी बन्याद बना कर किसी दूसरे मुमिन से दूर होने की कोशिश मत कीजिए करवला की तारीख हमारे लिए बेहत्वी निसाल है यह जितने भी दुनिया भर में लिसानी, नसली, गोमी सरदार होते हैं जो किसी कौम, किसी मजभब के लोगों को नसल परस्ती की बन्याद पर उनकी रहबरी करते हैं याद रखिए कि यह सबसे बड़े दुश्मन है अमाम हुस्यान अलेखियल को तनहाच छोड़ा यही लोग थे कि जन्हों ने शियान हैदर करार को एक एक करके मुस्लिम इभ्यल से दूर किया और यह सिर्फ यही नहीं बलकritis कि तारीख में हमें कई मौाओं पर हमें यह बाते मिलती है कि इमाम हसैन अलेखियल के साथ और दूसरे आहिमा ताहरिन के साथ उन्हों ने यही हर्ब इस्तैमान किये قومیت کی بات تحصب کی بات نسل کی بات زبان کی بات इन ही अंदाज में इनों नों ने इमाम हुसें अलेश्यों उर्दिकर आइमाह थालाओं के खिलाओं इन हत्यारों को इस्तामाल किया लेकिन देखिए हमारे आइमाह थालाओं की तारीख में उनकी जिन्दगी में कहीं पर भी हमें एक रवायत एक वाकिया एक इशारा तक नहीं मिलता कि उन्हों ने कभी भी किसी अरब को किसी आजम पर तरजी दी हो किसी गुरेशी को किसी गेर गुरेशी पर तरजी दी हो अगर आप वाकिन आहिम ताहिरीन के पेरोकार हैं तो ये आपकी बुनियादी जिमेदारी बनती है कि आप भी उन्ही उसूलों पर अमल करें जिन उसूलों को हमारे इमामों ने हमें दी है लहाज़ा कोमियत के बाद नसल और लिसानी बाते हैं नसली और लिसानी बाते हैं इन तमाम को बाला इताख रखते हुए दाइरा इमान में दाखिल हो जाईए और दाइरा इमान उसी तरखत के पत्तों के मानद है कि जिसमें एक शिया अगर वो काला भी है वो हबशी भी है उस पते से जुड़ा हुआ है उस शाख से जुड़ा हुआ है अगर एक अरब है वो भी अगर शियान हैदर करदार में से है तो वो भी उसी शाख से जुड़ा हुआ है जिस शाख से आप जुड़ा हुए है तो मुम्यन एकराम अब आते हैं अपने असल मतलब की तरफ कि कुफ़े के लोगों ने जब अबन ज्याद जैसा मलऊन शख आता है तो उसने कुफ़े के लोगों को इसी अंदाज में बहकाया कुफ़े के कबाईली सरदारों को दावत दी और इन्हें यह धंकी दी अगर तुम लोगों के कबीले में से किसी एक फर्द को अगर हमने गिरिफतार किया तो फिर उसको भी सजा देंगे और उसके पूरे कबीले के अफराद को सजा देंगे इसका नतिज़ा यह निकलता है कि लोगों ने मुस्लिम इन्यकिल का तनहा चुड़ा यह बेवफाई की वज़ा से नहीं थी कुफ़े के लोग हरगिस बेवफा नहीं थे बलकि कुफ़े के कबीले के सरदारों की बेवफाई थी और यह कबाईली सरदार आज भी दुनिया में जहां भी हैं सब के सब बेवफा है यह सब जाती मफादात की खातिर अपने जाती अगरास की खातिर दीन के दुश्मन बने हुए है पस जो भी इनसान किसी कबीले के सरदार को अपना सरदार मनता है तो वो अपने जहन में इस बात को निकाल दे कि वो इमाह हुसेन को अपना इमाम मनता है इसकी बेहतरीन मिसाल कुफ़े की मिसाल है जहां पर जो दुखा इनी कबाईली सरदारों ने इमाह हुसेन को दिया शायद तारीख में किसी भी शख्स ने किसी भी इमाम को इतना बड़ा और आजीम दोगा नहीं दिया होगा तो अब मालूम होता है कि कुफा शेहर में हर किसम के लोग थे और हिने खबाईली सरदारों की बदोलत इबन ज्याद को फता मिलती है और मस्लीM अबन अकिल को जाहिरी तोपर शेकेस मिलती है अब इमाम हुसेन अलिह सलम कुफा शेहर की तरफ हरकत कर रहे होते हैं केसे में इमाम हुआन अल्यह सलम को मकाम जुबाला में मसलीम अबन अकील के शहादते की खबार मिलती है मैं तारीख के अलफाज को दुराना नहीं चाहता सिर्फ एतिकादी तोर पर बास नुक्ते जो बास लोगों ने शुभए के तोर पर उठा हैं उनका जवाब देना चाहता हूँ अब जब इमाम हुसें अलएस स्लाम करबलाश में पहुंचते हैं अब दुसरे स्वाल ये है कि इमाम हुसें अलएस स्लाम के मकाबल में जो लशकर आया था क्या वो लोग शियान हिदर करार में से थे या नहीं इमाम हुसें अलएस स्लाम के दुश्मनों में से थे और वो लोग थे जो अम concept को अपना इमान और अपना रहबर नहीं मांते थे इसकी बेहतिरीन मिसाल खुद रोज आशोरा की मिसाल है कि जब अमाम हुसियन इस वापर पानी बंद किया जाता है तो इसी लशकर में ऐसे लोग थे कि जो इमाम हुसें आले सलाम की फोज की तरफ बुलंद आवास ये ऐलान करते थे कि तुम्हें पानी हर्गेज नहीं मिलेगा यहां तक कि तुम लोग जाओ और जहन्नम का पानी पियो क्या एक शिया इमाम हुसें को इमाम मानते वे इसी बात किया सकता है और इसी कूफ़ शहर में रहने वाले लोगों का जो लशकर आया था इन में ऐसे लोग थे कि जो इस बात का ऐलान करते थे उमर इबन सायद को बार बार कहते थे कि जल्दी से इमाम हुसेन का काम खतम कर दो ताकि हमारी नमाज असर गजा न हो इमाम हुसेन को शहीद कर दो ताकि हमारी नमाज गजा न हो क्या एक शिया इमाम हुसेन की शहादत का इस कदर मुश्ताख है कि उसे अपने नमाज की फिक्र है, अपने इमाम की फिक्र नहीं और इसकी तेसरी मिफाल जो बेहतरीन मिफाल है वो यह है कि खुद लशकर-बने जियाद में से लशकर-आउमार अबने साद में से जब एक सिर्फ आता था और अपनी मुषर्फी करता था तो वो यही कहता था कि मैं उस्मान के शियों में से हूँ मैं मावे के तरफदार में से हूँ लेकिन किसी एक फर्द ने तारीख के किसी भी हत्या के मुखरिस्तरीन मौरिख ने भी इस बात का तथक्राँ नहीं किया है कि कि इस कुफ़े के लशकर में इस एपने जियात के लशकर में से किसी एक फर्द ने ये एलान किया हो कि मैं हैदर करार के शियों में से हूँ कहीं पर भी हमें नहीं मिलता लेकिन ये जरूर मिलता है कि बाद आए थे उन्होंने कहा थे कि हम इसमान के शियों में से हैं लेकिन किसी एक फर्द ने, किसी भी फर्द ये नहीं कहा कि मैं अली के शियों में से हूँ और उसके बाद उसे भी एहम दलील इस बात पर हमें मिलती है कि खुद इस लशकर में मौजूद जितने भी लोग थे वो सब के सब या उस्मानी थे या उस्मानी हुकूमत के तरफदार थे इसलिए कि जब इबन जियाद ने इमाम हुसें के मकाबल में लशकर बेजना शुरू किया तो खुद इसी तबरी के बकुल, इसी अनसाब अश्राफ में बलाजरी के बकुल इसलिए के गुरूँ गुरू रास Rebecca में भाग जाये करते थे इसलिए कि वो नहीं चाहते थे कि इमाम हुसें के सामने उसके मुणाबल में आकर लड़ें इमाम हुसें के दुश् ένα के दुश्मन होते हुए उसके दुश्मन के दएनात में अजाफा करें एक तरв से मजबूर थे च्वाइली सरदारों ने ابनजञात के साथ बैयत की थी और च्वाइले का सिस्टम किविले निजाम महाँ पर हाकिम था एक तरफ से अपनी कबिले के सरदार के बातों के तरफ मजबूर थे और दूसी तरफ वो इमाम हुसेन को अपना इमाम समझते थे लहाज़ा इमाम हुसेन के मकाबिल तलवार न उठाने के खातिर इन लोगों ने दर्मयान से भागते रहे मुम्मिने कराम ये तारीख है कुफा के शहर बे रहने वाले लोगों की इसमें कोई शक नहीं कि इस लशकर में इपने जियात के इस फोज में जितने भी अफराद आए सब के सब कुफा शहर से नका तालुक था इसमें कोई शक नहीं कि इमाम हुसेन के मकाबिल आने वाली फोज वो सब के सब फोज कुफा शहर में रहने वालों की थी एक भी सिपाही एक भी शख्स शाम शहर से नहीं आये था इसमें कोई शक नहीं कि जितने भी लोग इमाम हुसेन के खून के दरपे थे यह वो लोग थे कि जो कुफ़ा शहर में आबाद थे लेकिन जैसा कि मैंने आपके खिद्मत में शहर कुफ़ की तारीख बयान की थी और ये बयान किया था कि इस कुफ़ शहर को जनाब अमर ने आबाद किया था जनाब अमर के इसानात कुफ़ शहर के लोगों पर थी और कूफे शहर में शियों की अक्सरियत बनी अबास के जमाने से शुरू होती है जब इमाम सादिक अलिएसलाम के जमाना आता है जब इमाम बाखर अलिएसलाम का दोर आता है तो इस दोर से थोड़ा थोड़ा आइस्ता इस शेहर में शियों की तेदाद में जाफा होता जाता है और यहां तक कि उसके बाद से ये शेहर शियों का शेहर मशूर हो जाता है अगर आज कोई शेहर शियों के नाम से मशूर है ये इस बात की दलील नहीं کہ جس دن یہ شہر بنا تھا اس دن بھی شیعوں کا شہر تھا جس دن امام حسین نے شہر میں اس شہر میں آئے تھے جس دن امام حسین علیہ السلام میدان کربلا میں جنگ کے لیے گئے تھے اور اس امام حسین کے مقابل میں جو لشکر آئے تھا وہ سب کی سب شیعہ لوگوں پر مشتمل تھا ان نقاط کے سلسلے میں اگر آپ کو مزید مطارب کی زورت ہے آپ تاریخ کو ایک بار پھر مطالعہ کیجئے اور دیکھئے कि इमाम हुसेन के जमाने में इस शेहर में शीयों की तादा किस कदर कम हो चुकी थी यही जो कम महदूत तेदाद में मुस्लिम इबन आउसुजा, हबीब इबन मजाहिर जैसे अफराद जो बाकी बच चुके थे यही वो लोग थे जो छुप छुप कर मदिना इस कुफ़ा शेहर से इमाम हुसेन के साथ वफदारी, इज़ार वफदारी किया करते थे अलबता इस बात में कोई शक नहीं कि कुफ़ा शेहर के लोगों ने जो खत लिके थे उसकी बुन्यादी वज़ा ये नहीं थी कि वो इमाम हुसेन को अपने इमाम समझते थे बलकि उनकी असल वज़ा ये थी कि चुँके जंग जमल, जंग सिफेन में इन लोगों की दुश्मनिया शाम वालों से बढ़ चुकी थी तो कुफ़ा शेहर के लोगों के नफरते शाम के लोगों के साथ ज्यादा थी लेकिन ये इस बात की दलील नहीं कि वो लोग शिया थे जो भी माविया का दुश्मन हो, जो भी यजीद का दुश्मन हो, लाजम नहीं कि वो शिया हो बलके मुम्किन है कि वो शख्स नशिया हो और नहीं यजीद का तरफदार हो बलके एक आम इंसान हो एक आम मुसल्मान हो तो जिन लोगों ने इमाम हुसेन अलिए स्लाम को कुफ़ा शहर से खत लिखे थे मक्के शहर की तरफ ये उन लोगों की अक्सरियत थी कि जो इमाम हुसेन अलिए स्लाम को अपने लिए बाईसे निजास समझते थे जो ये समझते थे कि अगर इमाम हुसेन अलिए स्लाम इस कुफ़ा शहर में आएंगे यहां पर आपके हकोमत बनेगी तो फिर कुपयब शहर अमारी अलेन स्कार्ण के तरह दोबारा दारू खिलाफ़ा बनेगा और लाजमी बात है जब कोई शहर दारू खिलाफ़ा बनता है तो फिर बेतलमाल का मरकज वही बनता है फिर सारे दुनिया के भर के ख्राज और मालियाद, उन सब का रुख दारल खिलाफ़ के तरह हो जाता है और इन्ही लालिची लोगों ने इसी बुन्याद पर इमाम को खढ लिखा क्योंकि माविया ने शरीख डारल खिलाफ़ा बना चुका था ये लोग चाहते थे कि जब इमाम हुसेन वापस आएंगे यहां पर हकूमत बनेगी तो यहां का कारबार यहां का इक्पिसाद को रुनक मिलेगी जब दारल-खलाफा बनेगा लाजमी बात है कि सारे हवामिल जतने भी कारफरमा हैं वो जतने भी दुनिया भर में जहां जहां भी इसलामी हकूमत हैं खिराज मालियाद सारे पैसे टेक्स जकात उन सब को कुफा शहर की तरफ भीजेंगे और जब कुफा शहर में इतना सारा दौलत इतना सारा पैसा आएगा तो खुद पखुद यहां के लोग भी मालदार और पैसेदार हो जाएंगे इसी बुनियाद पर इसी लालिच पर भी लोगों ने खुद लिखे हैं अब आप समझ गए होंगे कि कुफा के शहर में जो आलोग आबाद थे उनकी अक्सरियत अवामन नास की थी बाद कुछ लोग थे कि जो हकूमत इसमान के तरफदार थे बाद ऐसे लोग थे जो हकूमत इमाह मुसेन के तरफदार थे और इन्हीं ने निधह दूंगों ने ने नास के लेखिए होने बलके सब लोगों ने खुद लिखें कुछ लोगों का मकसद इमाह की इसलामी खभूमत थी जो शीयन्हें धर कर रहा थे कुछ ऐसे छरलोग थे कि जनका मकसद अपनी अक्टिसादी सोच अपन जान बचाने के खातिर भी खत लिखा कि कल अगर अमाम हुसेन के खूमत बन जाए तो कल कई हम गिरिफ़तार नहों जाएं हम भी कहेंगे कि हाँ हमने भी तो खत लिखे थे ये वही लोग थे जो उस्मानी हुकूमत के तरफदार थे जो यजीद के हुकूमत के तरफदार थे लेकिन खौफ और डर की वज़े से उन्होंने भी खतुद लिखे पस खतुद लिखने में तीनों गुरूख के लोग अफराद शामिल थे लेकिन इमाम हुसेन के मकाबल में जो लशकर आया वो सिर्फ उन्ही उस्मानी और अवामनास के से तालुख रखने वालों लोगों पर मुझतमिल थी इमाम हुसेन के शियान हिदार करार में एक भी फर्द इमाम हुसेन के मकाबल में इमाम हुसेन के लशकर मकाबल में नहीं आया wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah, Allah, ya Allah